ऑडियो फोर, शरीर के अंदर अनेक जटिल प्रक्रियाएँ चलती रहती हैं, जिन्हें वैज्ञानिक बड़ी मुश्किल से थोड़ा बहुत समझ पाते हैं, किंतु उन क्रियाओं का कुशल संचालन हमारी अंतःचेतना सतत करती रहती है। पाचन से प्रजनन तक की सारी क्रियाएँ अंतःचेतना द्वारा ही संचालित हैं। इनके सूक्ष्म से सूक्ष्म अद्भुत पक्ष अंतःचेतना के नियंत्रण में चलते रहते हैं। संसार का कोई भी कला, कौशल, ज्ञान विज्ञान हो, उसकी उपयोगिता तभी है जब वह अपने व्यक्तित्व के दायरे में हो। किसी देवी देवता से इष्ट की शक्ति अपने ही अंदर प्रकट होती है। अपना ट्रांजिस्टर ठीक हो तो संसार का कोई भी रेडियो प्रसारण पकड़ा या सुना जा सकता है। अपनी ट्यूनिंग ठीक न हो तो शक्तिशाली से शक्तिशाली प्रसारण ट्रांसमिशन का भी लाभ नहीं उठाया जा सकता। मानवीय व्यक्तित्व में अनंत से संपर्क करने, आदान प्रदान करने की क्षमता है। आत्मदेव की साधना में अपने अंदर के दृष्टा, निर्देशक, नियंता को जागृत, विकसित, प्रतिष्ठित किया जाता है। इस कक्ष में पाँच आदम का दर्पण लगे हैं। उन पर पाँच सूत्र लिखे हैं। पहला, सोहम। दूसरा, शिवोहम। तीसरा, सच्चिदानंदोहम। चौथा, अयम आत्मा ब्रह्म। पांचवा, तत्वमसि। इन्हीं सूत्रों के आधार पर यह साधना की जाती है। दर्पण के सामने खड़े हों या बैठ जाएँ, अपने प्रतिबिंब को ध्यान से देखें, अनुभव करें कि यह हमारा सबसे निकट का मित्र, सच्चा हितैषी तथा अनंत क्षमताओं से संपन्न है। हमारे गुण दोष न तो इससे छिपे हैं, न यह इनकी ओर से उदासीन रहता है। इसके सहयोग से कोई भी दोष हटाया और कोई भी गुण विकसित किया जा सकता है। इस प्रकार बोध करते हुए अपने दोषों, गुणों की समीक्षा करते हुए दोषों के निष्कासन तथा गुणों के संवर्धन के सार्थक ताने बाने बुने जा सकते हैं। दर्पण पर अंकित सूत्रों को भी इस साधना का आधार बनाया जा सकता है। पहला, सोहम, मैं वही हूँ। अर्थात मैं वही हूँ जिसे नियंता ने सर्वश्रेष्ठ मानव योनि में भेज दिया। मेरे लिए उच्च मानवीय क्षमताएँ सहज सुलभ हैं। मैं साधक हूँ जिसे युग ऋषि ने युग तीर्थ में रहकर साधना करने का अवसर दिया। साधक का कोई क्रम मेरे लिए कठिन क्यों होगा? दूसरा, शिवोहम, मैं शिव रूप हूँ। शिव अर्थात कल्याणकारी। मैं मूलतः शिव कल्याणकारी हूँ। मेरी भावनाओं, विचारणाओं, इच्छाओं, चेष्टाओं, अभ्यास आदि में अशिव का स्थान कैसे हो सकता है? यदि पदार्थ के संसर्ग से कुछ चिपक गया है तो वह विजातीय है। उसे हटाने में क्या संकोच, क्या कठिनाई? तीसरा, सच्चिदानंदोहम, मैं सतचित आनंद रूप हूँ।
अर्थात मैं असत से प्रभावित क्यों हूँ? मैं जो शुभ टिकाऊ नहीं है, उसे क्यों चाहूँ? मैं आनंद हूँ, पदार्थों में खोजता हुआ क्यों भटकूं? मैं श्रेष्ठतम में ही रस क्यों न पैदा कर लूँ? आदि। चौथा, अयम आत्मा ब्रह्म। यह आत्मा ही ब्रह्म है। सागर भी जल है, बूंद भी तो जल है, हर किरण में सूर्य का गुण है। आत्मा चाहे जितना छोटा अंश हो, उसमें ब्रह्म से जुड़ने की क्षमता है। उससे जुड़ने के बाद छोटा, बड़ा क्या? नल की टोटी और विशाल टंकी की टोटी दोनों में पानी देने की समान क्षमता है। तो दीन क्यों बनूं? सार्थक बनकर क्यों न रहूँ? पांचवा, तत्वमसि, वह तुम ही हो। अर्थात जीवन में, संसार में जो कुछ भी श्रेष्ठ है, वह सब तुम परमात्मा हो। यह दृश्य प्रकाश ही तो है, फिर श्रेष्ठता खोजता क्यों भटकूं? पदार्थ की गुलामी क्यों करूँ? सारी श्रेष्ठताएँ तुम में है, हर श्रेष्ठता में तुम्हें ही क्यों न देखूँ? उक्त सूत्रों के आधार पर अपनी समीक्षा करते हुए अपने बिंब दृष्टा नियंता को अभिष्ट लक्ष्य तक ले चलने के लिए प्रेरित करना चाहिए। इस साधना से अपने ही अंदर गुरुतत्व जागृत होने लगता है। हर समस्या का समाधान और उसे चरितार्थ करने की शक्ति का स्रोत अंदर ही प्रकट होने लगता है। आसन मुद्रा बंध। हर साधक को आसनों का सुगम किंतु अति प्रभावकारी योग प्रज्ञा अभियान का योग व्यायाम भी सिखाया जाता है। उसके साथ शिथिलीकरण मुद्रा, शक्तिचालिनी मुद्रा, खेचरी मुद्रा खेचरी मुद्रा आदि साधक की आवश्यक एवं मनस्थिति के अनुसार सिखा दी जाती है। इस प्रकार शक्ति प्रवाहों को गलत दिशा में प्रवाहित होने से रोककर उन्हें ऊर्ध्वगामी बनाने के लिए आवश्यकतानुसार मूलबंध, उड्डयन बंध एवं जलंधर बंध का भी अभ्यास कराया जाता है। विशिष्ट प्राणायाम ऋषियों की अद्भुत देन में से प्राणायाम एक है। वैज्ञानिक कहते हैं यह सृष्टि तीन आयामी बनी हुई है। वे है लंबाई, चौड़ाई तथा ऊंचाई या गहराई। इन्हीं से किसी वस्तु का आकार विस्तार जाना जाता है। किंतु ऋषि कहते हैं प्राणियों के साथ एक और चौथा आयाम जुड़ा है जिसे प्राण कहते हैं। प्राण का विकास हो तो सामान्य आकार का व्यक्ति भी असाधारण कार्य कर जाता है। संतों महापुरुषों में प्राण की अधिकता ही उन्हें महान बनाती है। विश्व ब्रह्मांड में प्राण का अनंत सरोवर लहरा रहा है। सामान्य रूप से श्वास प्रश्वास के साथ प्राण का उतना आवागमन बना रहता है जिसके सहारे जीवन टिका रह सके। पर जीवट प्राप्त करने के लिए संकल्प पूर्वक श्वास प्रश्वास के साथ प्राणायाम प्रक्रिया अपनानी होती है। जीवन साधना सत्रों में तीन विशिष्ट प्राणायाम का प्रशिक्षण दिया जाता है, अभ्यास कराया जाता है। वे हैं प्राणाकर्षण, अनुलोम विलोम, सूर्यवेदन तथा नाड़ी शोधन। इनकी विधि इस प्रकार है। प्राणाकर्षण प्राणायाम। सुखासन में मेरुदंड सीधा रखते हुए सहज स्थिति में बैठें।
दोनों हाथ गोद में या घुटनों पर रखें, आँखें बंद करें। ध्यान करें कि विश्व में प्राण का अनंत सागर हिलोरे ले रहा है। तीर्थ क्षेत्र में उसकी सघनता विशेष है। वह हमारे आवाहन पर हमारे चारों ओर घनीभूत हो रहा है। धीरे धीरे गहरी श्वास खींचें, भावना करें कि दिव्य प्राण प्रवाह श्वास के साथ अंदर प्रवेश कर रहा है तथा सारे शरीर में कोने कोने तक पहुँच रहा है। श्वास रोकते हुए ध्यान करें कि दिव्य प्राण शरीर के कण कण में सोखा जा रहा है और मलिन प्राण छोड़ा जा रहा है। श्वास निकालते हुए भावना करें कि वायु के साथ मलिनताएँ बाहर निकल रही हैं, दूर चली जा रही हैं। श्वास बाहर रोकते हुए ध्यान करें कि खींचा हुआ प्राण अंदर स्थिर हो रहा है, बाहर श्रेष्ठ प्राण पुनः हिलोरे ले रहा है। श्वास खींचने और निकालने में एक सा समय लगाएँ। अंदर रोकने और बाहर रोकने में, खींचने या छोड़ने में आधा समय लगाएँ। इस प्राणायाम से थोड़े ही प्रयास से दिव्य प्राण के बड़े अनुदान साधक को प्राप्त हो जाते हैं। दूसरा है अनुलोम विलोम या सूर्य वेदन। मेरुदंड सीधा करके बैठें। मेरुदंड दिव्य प्राण का ध्यान करें। बाईं नासिका से श्वास खींचे, भावना करें। ईड़ा नाली में होकर प्राण मेरुदंड मार्ग से मूलाधार चक्र तक पहुँचता है, वहाँ मंथन करता है। श्वास दाहिनी नासिका से निकालें, भावना करें कि पिंगला नाड़ी में घर्षण करता हुआ प्राण बाहर निकल गया। पुनः दाईं नासिका से श्वास खींचे, इसी प्रकार भावना करते हुए बाईं नासिका से निकाल दें। बाएँ से खींचना, दाएँ से निकाल, दाएँ से खींचना, बाएँ से निकालना, इस प्रक्रिया को अनुलोम विलोम कहते हैं। इस प्राण की मथनी के अंदर मंथन किया जाता है। इस प्रकार तीन बार करके फिर दोनों नासिकाओं से प्राण खींचे तथा भावना करें कि घर्षण से उत्पन्न ऊर्जा और दिव्य प्राण नाभि चक्र, सूर्य चक्र को तेजस्वी बना रहा है। दोनों नासिका छिद्रों से श्वास छोड़ें। बाहर रोकते हुए भावना करें कि सूर्य चक्र अधिक तेजस्वी होते हुए सारे तंत्र को प्रकाशित कर रहा है। यह सूर्य वेदन प्राणायाम प्रक्रिया है। तीन बार अनुलोम विलोम तथा एक बार सूर्य वेदन, यह मिलकर एक समग्र प्राणायाम होता है। ऐसे तीन प्राणायाम प्रारंभ में किए जा सकते हैं। पहले की तरह पूरक तथा रेचक समान तथा कुंभक उसके आधे समय में किया जाना चाहिए। तीसरा, नाड़ी शोधन प्राणायाम। प्राणायाम मुद्रा में बैठें, प्राण का ध्यान करें, बाईं नासिका से श्वास खींचें, ईड़ा मार्ग से प्राण मूलाधार तक ले जाएँ, कुंभक के बाद उसी मार्ग से बाहर निकाल दें। यह क्रिया तीन बार करें, फिर इस प्रकार वही क्रिया तीन बार दाईं नासिका पिंगला नाड़ी से दोहराएँ। इसके बाद दोनों नासिकाओं से श्वास खींचें, सुषुम्ना मार्ग से प्राण मूलाधार तक ले जाएँ और कुंभक के बाद मुख से धीरे से श्वास निकाल दें। भावना करें कि दिव्य प्राण ईड़ा एवं पिंगला मार्गों को शोधित एवं जागृत कर रहा है। सुषुम्ना मार्ग से जाकर प्राण सारे तंत्रिका जाल में घूमकर विकारों को बटोर कर मुख मार्ग के बाहर फेंक देता है। तीन बार बाएँ से, तीन बार दाएँ से और एक बार दोनों नासिकाओं से उक्त प्रक्रिया दोहराने पर एक पूर्ण प्राणायाम बनता है। ऐसे तीन प्राणायाम आरंभ में किए जाने चाहिए। पूरक, रेचक एवं कुंभक का अनुपात पहले की भांति रखना चाहिए। प्राणाकर्षण प्रयोग तो सबके लिए अनिवार्य है। अन्य प्राणायाम पात्र भेद से बतला दिए जाते हैं। यह प्राणायाम साधक की नाड़ी चक्रों को शोधित करने एवं जागृत करने में समर्थ है। प्राणायाम से पुष्ट नाड़ी एवं चक्र तंत्र, ध्यान, जप आदि प्रयोगों से उत्पादित ऊर्जा के धारण एवं नियोजन में भली प्रकार सक्षम हो जाता है। आरोग्य, संकल्प शक्ति, पूर्वाभास, विचार संचार जैसी क्षमताएँ अनायास हस्तगत होने लगती हैं। तत्वबोध साधना। यह साधना शयन से पूर्व की जाती है। यह प्रातः जागते ही की जाने वाली आत्मबोध साधना की पूरक साधना है। आत्मबोध सारे दिन और तत्वबोध से सारी रात साधक रूढ़ रह सकता है। लगता है रात्रि में सो जाने पर क्या होगा, किंतु मनुष्य के तंत्र का एक बहुत छोटा अंश ही सोते समय शांत होता है। शेष, पाचन, श्वास, हृदय, शरीर, पोषण क्रम सभी चलते रहते हैं। स्वप्न के माध्यम से व्यक्तित्व सक्रिय भी बना रहता है। इसलिए जब आँखें और कान के माध्यम में से साधना में विघ्न डालने वाले स्रोत बंद हो जाते हैं तो जीव चेतना को दिव्य चेतना के साथ आदान प्रदान करने के लिए अधिक अनुकूलता प्राप्त होती है। सारे कार्यों से निवृत्त होकर बिस्तर पर पालथी मारकर बैठें। इष्ट या गुरु का ध्यान करके उनकी साक्षी में अपने दिन भर के क्रियाकलापों की समीक्षा करनी चाहिए। भूलों के लिए क्षमा, पश्चाताप, प्रायश्चित जैसे क्रम बनाने चाहिए। इसके बाद विचार करना चाहिए कि निद्रा भी एक प्रकार की मृत्यु है। संसार का और अपने स्थूल शरीर का अस्तित्व बोध उस बीच समाप्त हो जाता है। संसार, घर परिवार, इन सब की रक्षा सोता हुआ व्यक्ति नहीं कर सकता। इसे मृत्यु स्थिति मानकर सब कुछ परमात्मा चेतना को सौंप कर निश्चिंत भाव से नींद मृत्यु की गोद में जाने की मनोभूमि बनानी चाहिए। अब शांति से ओढ़कर लेट जाएँ। दोनों पैर और पंजे मिलाकर सीधे लेटें। दोनों हाथ आधी मुट्ठी बंद छाती के ऊपर रखें, ध्यान मुद्रा में आँखें बंद कर लें। इस प्रकार सब प्रभु को सौंप कर स्वयं भी उसी की गोद में समा जाने का भाव करते हुए जिधर मन कहे उधर करवट लेकर निद्रा की गोद में चले जाना चाहिए। प्रार्थना करनी चाहिए, यह शरीर, मन आदि आदि पुनः हमें दे तो इसकी अब की अपेक्षा अधिक अनुशासित, स्फूर्तिवान और सक्षम बनाकर दें, ताकि आपके निर्देशों का परिपालन अधिक तत्परता से किया जा सके।
यह साधना साधक को योग निद्रा की स्थिति में ले जाती है। साधकों के शरीर, मन, अंतःकरण में दिव्य संचार करने का सुयोग मिल जाता है। सवेरे जागने पर साधक एक विशिष्ट स्फूर्ति, उमंग, संतोष की अनुभूति करता है। इस प्रकार शयन के अभ्यास से सारे तनावों से मुक्ति मिल जाती है तथा अनेक संभावित रोगों से बचाव भी हो जाता है। नौ दिन की यह साधना सत्र नवग्रहों की शांति, नवरत्नों की प्राप्ति, नवधा भक्ति वर्षा, नवान परायण, नवरात्रि अनुष्ठान जैसा पुण्य फलदायक है। यह सुयोग परमात्मा के विशेष अनुग्रह तथा पिछले जन्मों के पुण्य फलस्वरूप ही मिलता है। उसे सफल और सार्थक करने के लिए शांति कुंज में निर्धारित दैनिक कार्यक्रम साधक को उच्च स्तरीय व्यक्तित्व प्रदान करते हैं। प्रतिदिन प्रातःकाल वंदनीय माता जी के प्रणाम के समय पूज्य गुरुदेव की कारण सत्ता सायुज्य उपस्थित रहती है। यज्ञ के उपरांत मनुष्य जीवन की गरिमा और जीवन साधना का पुण्य लाभ प्राप्त करने के लिए मार्गदर्शन प्रधान प्रवचन किए जाते हैं। एक दिन प्रायश्चित विधान के निष्कासन तप, दस स्नान, हिमाद्रि संकल्प तथा इष्टापूर्ति व्रत के लिए नियत होता है। प्रायश्चित की यह प्रक्रिया सामूहिक श्रमदान की सभी को अपरान करनी पड़ती है। ब्रह्मवर्चस में शारीरिक, मानसिक और आत्मिक शोध प्रयोग का क्रम चलता रहता है, जिसमें अपनी साधना का परीक्षण होता है। वंदनी माताजी से भेंट के सभी सुयोग मिलते हैं। गंगा दर्शन तथा एक दिन समीपवर्ती तीर्थों के परिभ्रमण का अवकाश भी रहता है। उपरोक्त समस्त दैनिक क्रम का अधिक से अधिक लाभ तब मिलता है जब साधक उसमें डूबा हुआ, रमा हुआ रहे। ध्यान एक प्रकार की परिप्रेषण क्रिया है, जिसमें साधक अपनी ओर जितना परिप्रेषित करता है, उतना ही वापस लौटकर मिलता है। भगवान को सर्वस्व सौंपने वाली उनकी सारी शक्तियों के स्वामी बनते हो। पर जो मन में संदेह पाले रहते हैं, दें या ना दें, उनके प्रति परमात्मा भी मुस्कुराता रहता है। गंगा में कूदे बिना शीतलता, शांति, तृप्ति पाना तो दूर, शरीर का मैल भी नहीं छूटता। जन्म जन्मांतर का मैल छुड़ाने के लिए नौ दिन अपनी साधना प्रधान दिनचर्या में पूरी तरह डूबे रहने वाले यहाँ से इतना लेकर लौटते हैं, जिसके लिए हज़ारों वर्षों तक की साधना करने पर भी नहीं मिलेगा। एक विशेष लाभ यहाँ परम पूज्य गुरुदेव की कारण सत्ता तथा हिमालय के ध्रुव केंद्र से इन दिनों सतत प्रवाहित होने वाली प्राण ऊर्जा का है। वह यहाँ निवास कर रहे किसी को भी अनायास ही मिलता रहता है। उसके लिए किसी को कहने की या आग्रह करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आपके जीवन का यह सुयोग आपको धन्य बनाएगा, ऐसा हमारा सुनिश्चित विश्वास है। गायत्री महामंत्र और उसका अर्थ। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। भावार्थ, उस प्राण स्वरूप दुखनाशक सुख स्वरूप, श्रेष्ठ, तेजस्वी, पापनाशक, देव स्वरूप परमात्मा को हम अंतरात्मा में धारण करें। वह परमात्मा हमारी बुद्धि को सन्मार्ग में प्रेरित करें। गायत्री उपासना हम सब के लिए अनिवार्य। गायत्री को भारतीय संस्कृति की जननी कहा गया है। वेदों से लेकर धर्मशास्त्रों तक का समस्त दिव्य ज्ञान गायत्री के बीजाक्षरों का ही विस्तार है। माँ गायत्री का आंचल पकड़ने वाला साधक कभी निराश नहीं हुआ। इस मंत्र के 24 अक्षर 24 शक्तियों, सिद्धियों के प्रतीक हैं। गायत्री उपासना करने वाले की सभी कामनाएँ पूरी होती हैं। ऐसा ऋषिगणों का अभिमत है। गायत्री वेद माता है एवं मानव मात्र का पाप नाश करने में की शक्ति इसमें है। इससे अधिक पवित्र करने वाला कोई और मंत्र स्वर्ग और पृथ्वी पर नहीं है। भौतिक लालसाओं से पीड़ित व्यक्ति के लिए भी और आत्मकल्याण की इच्छा रखने वाले मुमुक्ष के लिए भी एकमात्र आश्रय गायत्री ही है। गायत्री के द्वारा आयु, प्राण, प्रजा, पशु, कीर्ति, धन एवं ब्रह्मवर्चस के सात प्रतिफल अथर्ववेद में बताए गए हैं, जो विधि पूर्वक उपासना करने वाले हर साधक को निश्चित ही प्राप्त होते हैं। भारतीय संस्कृति में आस्था रखने वाले हर प्राणी को नित्य नियमित गायत्री उपासना करनी चाहिए। विधि पूर्वक की गई उपासना साधक के चारों ओर एक रक्षा कवच का निर्माण करती है। वह विभिन्न विपत्ति, आसन्न विभीषिकाओं से उसकी रक्षा करती है। प्रस्तुत समय युग संधि का है। आगामी सात वर्षों में पूरे विश्व में तेज़ी से परिवर्तन होगा। इस विशिष्ट समय में की गई गायत्री उपासना के प्रतिफल भी विशिष्ट होंगे। युग ऋषि वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने गायत्री के तत्व दर्शन को जन जन तक पहुँचाया व उसे जन सुलभ बनाया। प्रत्यक्ष कामधेनु की तरह इसका हर कोई पयपान कर सकता है। जाति मत लिंग भेद से परे गायत्री सर्वजनीन है। सबके लिए उसकी साधना करने पर वह लाभ उठाने का मार्ग खुला हुआ है। गायत्री उपासना का विधि विधान। गायत्री उपासना तो कभी भी किसी भी स्थिति में की जा सकती है। हर स्थिति में यह लाभदायी है, परंतु विधि पूर्वक भावना जुड़े न्यूनतम कर्मकांडों के साथ की गई उपासना अति फलदायी मानी गई है। तीन माला गायत्री महामंत्र का जप आवश्यक माना गया है। शौच स्नान से निवृत्त होकर नियत स्थान, नियत समय पर सुखासन में बैठकर नित्य गायत्री उपासना की जानी चाहिए। उपासना का विधि विधान इस प्रकार है। ब्रह्म संध्या, जो शरीर व मन को पवित्र बनाने के लिए की जाती है, इसके अंतर्गत पाँच कृत्य करने होते हैं।
पहला, पवित्रीकरण। बाएं हाथ में जल लेकर उसे दाहिने हाथ से ढक लें एवं मंत्रोच्चारण के साथ जल को सिर के तथा शरीर पर छिड़क लें। ॐ अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थाङ्गतोऽपि वा यः स्मरेत् पुण्डरीकाक्षं स बाह्याभ्यन्तरः शुचिः। ॐ पुनातु पुण्डरीकाक्षः, पुनातु पुण्डरीकाक्षः, पुनातु। दूसरा, आचमन। तीन बार वाणी, मन, अंतःकरण की शुद्धि के लिए चम्मच से जल का आचमन करें। हर मंत्र के साथ एक आचमन जल पिया जाए। ॐ अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा। ॐ अमृतापिधानमसि स्वाहा। ॐ सत्यं यशः श्रीर्मयि श्रीः श्रयतां स्वाहा। तीसरा, शिखा स्पर्श एवं वंदन। शिखा के स्थान को स्पर्श करते हुए भावना करें कि गायत्री के इस प्रतीक के माध्यम से सदा सद्विचार ही यहाँ स्थापित रहेंगे। निम्न मंत्र का उच्चारण करें। ॐ चिद्रूपिणी महामाये दिव्यतेजः समन्विते तिष्ठ देवी शिखा मध्ये तेजो वृद्धिं कुरुष्व मे, तेजो वृद्धिं कुरुष्व मे। चौथा, प्राणायाम। श्वास को धीमी गति से गहरी खींचकर रोकना व बाहर निकालना प्राणायाम के कृत्य में आता है। सांस खींचने के साथ भावना करें कि प्राण शक्ति और श्रेष्ठता सांस के द्वारा अंदर खींची जा रही है। छोड़ते समय यह भावना करें कि हमारे दुर्गुण, दुष्प्रवृत्तियां, बुरे विचार प्रश्वास के साथ बाहर निकल रहे हैं। प्राणायाम निम्न मंत्र के बाद उच्चारण के बाद किया जाए। ॐ भूः, ॐ भुवः, ॐ स्वः, ॐ महः, ॐ जनः, ॐ तपः, ॐ सत्यम्, ॐ तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ आपो ज्योतिरसोऽमृतं ब्रह्म भूर्भुवः स्वाहा। न्यास, इसका प्रयोजन है शरीर के सभी महत्वपूर्ण अंगों में पवित्रता का समावेश तथा अंतः की चेतना को जगाना ताकि देव पूजन जैसा श्रेष्ठ कार्य किया जा सके। बाएं हाथ की हथेली में जल लेकर दाहिने हाथ की पांचों उंगलियों को इसमें भिगोकर बताए गए स्थान का मंत्रोच्चार के साथ स्पर्श करें।
ओम वांग में आशीस्तु मुख को, ओम नसोर में प्राणोस्तु नासिका के दोनों छिद्रों को, ओम अक्षणोर में चक्षुरस्तु दोनों नेत्रों को, ओम कर्णयोर में श्रोतमस्तु दोनों कानों को, ओम बाह्वोर में बलमस्तु दोनों बाहों को, ओम ऊर्वोर में ओजोस्तु दोनों जंघाओं को, ओम अरिष्टानि मेंगानि तनुस्तन्वा में सहसन्तु। समस्त शरीर पर। पूरे शरीर को आत्मशोधन की ब्रह्म संध्या के उपयुक्त पाँचों कृत्यों का भाव यह है कि साधक में पवित्रता एवं प्रखरता की अभिवृद्धि हो तथा मलिनता, अवांछनीयता की निवृत्ति हो। पवित्र प्रखर व्यक्ति ही भगवान के दरबार में प्रवेश के अधिकारी होते हैं। देव पूजन गायत्री उपासना का आधार केंद्र महाप्रज्ञा ऋतंभरा गायत्री हैं। उनका प्रतीक चित्र सुसज्जित पूजा की वेदी पर स्थापित कर उनका निम्न मंत्र के माध्यम से आवाहन करें। भावना करें कि साधक की भावना के अनुरूप माँ गायत्री की शक्ति वहाँ अवतरित हो, स्थापित हो रही है। ॐ आयातु वरदे देवी त्र्यक्षरे ब्रह्मवादिनी गायत्री छन्दसां मातः ब्रह्मयोने नमोऽस्तु ते। ॐ श्री गायत्र्यै नमः। आवाहयामि, स्थापयामि, पूजयामि, ध्यायामि, ततो नमस्कारं करोमि। गुरु परमात्मा की दिव्य चेतना का अंश हैं, जो साधक का मार्गदर्शन करते हैं। सदगुरु के रूप में परम पूज्य गुरुदेव एवं वंदनीय माताजी का अभिनंदन करते हुए उपासना की सफलता हेतु गुरु आवाहन निम्न मंत्रोच्चार के साथ करें। ॐ अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ श्रीगुरवे नमः। आवाहयामि, स्थापयामि, ध्यायामि। माँ गायत्री व गुरु सत्ता के आवाहन व नमन के पश्चात देव पूजन में घनिष्ठता स्थापन हेतु पंचोपचार पूजन किया जाता है। इन्हें विधिवत संपन्न करें। जल, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य प्रतीक के रूप में आराध्य के समक्ष प्रस्तुत किए जाते हैं। एक एक करके छोटी तस्तरी में इन पाँचों को समर्पित करते चलें।
जल से नम्रता, सहृदयता, अक्षत से समयदान, अंशदान, पुष्प से आंतरिक उल्लास, धूप दीप से सुगंध एवं प्रकाश, पुष्प परमार्थ तथा नैवेद्य से मधुरता, शालीनता का बोध होता है। ये पाँचों उपचार व्यक्तित्व को सत्प्रवृत्तियों से संपन्न करने के लिए किए जाते हैं। कर्मकांड के पीछे भावना महत्वपूर्ण है। जप गायत्री मंत्र का न्यूनतम तीन माला अर्थात घड़ी से पंद्रह मिनट नियमित रूप से किया जाए। अधिक बन पड़े तो अधिक उत्तम। होंठ, कंठ, मुख हिलते रहें या आवाज़ इतनी मंद हो कि दूसरे उच्चारण को सुन न सके। जप प्रक्रिया कषाय कलमसों कुसंस्कारों को धोने के लिए पूरी की जाती है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस प्रकार मंत्र का उच्चारण करते हुए माला की जाए एवं भावना की जाए कि निरंतर हम पवित्र हो रहे हैं, दुर्बुद्धि की जगह सद्बुद्धि की स्थापना हो रही है। ध्यान जप तो अंग अवयव करते हैं, मन को ध्यान में नियोजित करना होता है। साकार ध्यान में गायत्री मात्रा के आंचल में बैठने तथा उनका दुलार भरा प्यार अनवरत रूप से प्राप्त करने की भावना की जाती है। निराकार ध्यान में गायत्री के देवता सविता की प्रातःकालीन स्वर्णिम किरणों के शरीर पर बरसने पर वह शरीर में श्रद्धा, प्रज्ञा, निष्ठा रूपी अनुदान उतरते ही मान्यता परिपक्व की जाती है। जप और ध्यान के समन्वय से ही चित्त एकाग्र होता है और आत्मसत्ता परिष्कृत विकसित होती है। सूर्य अर्घदान, विसर्जन, जप समाप्ति के पश्चात पूजा वेदी पर रखे छोटे कलश का जल सूर्य की दिशा में अर्घ्य रूप में निम्न मंत्र उच्चारण के साथ चढ़ाया जाता है। ॐ सूर्यदेव सहस्रांशो तेजो राशि जगत्पते अनुकम्प्य मां भक्त्यां गृहाणार्घ्यं दिवाकर। ॐ सूर्याय नमः, आदित्याय नमः, भास्कराय नमः। भावना करें कि जल आत्मसत्ता का प्रतीक है एवं सूर्य विराट ब्रह्म का तथा हमारी सत्ता संपदा समष्टि के लिए समर्पित विसर्जित हो रही है। इतना सब करने के बाद पूजा स्थल पर विदाई के लिए करबद्ध नतमस्तक हो नमस्कार किया जाए। जप के लिए माला तुलसी या चंदन की होनी चाहिए। माला जपते समय तर्जनी उंगली का उपयोग ना करें तथा सुमेरु का उल्लंघन ना करें। सूर्योदय से दो घंटे पूर्व से सूर्यास्त के एक घंटे बाद तक कभी भी गायत्री उपासना की जा सकती है। मौन मानसिक जप 24 घंटे किया जा सकता है। परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य एवं माता भगवती देवी शर्मा की जीवन यात्रा। जन्म अश्विन कृष्ण त्रयोदशी संवत उन्नीस सौ अड़सठ, बीस एक ग्यारह ईस्वी, ग्राम आंवलखेड़ा, जनपद आगरा, उत्तर प्रदेश में एक जमींदार ब्राह्मण परिवार में। बाल्यकाल से ही आध्यात्म साधना व चर्चा में गहरी रुचि। दस वर्ष की आयु में बनारस में पंडित मदाम।